यहां दिल्ली शहर में इतनी शांदार रैली आउडनेस करने का हमें पता है कि कितना टाइम लगता है, कितना मुबलेजिशन एपर्ट लगता है और आपका जो स्ट्रगल चल रहा है, यह जो मुहीम चल रहा है कि देश सब के लिए है, कोई हिंदू के लिए नहीं है, मुसल्मानों के लिए नहीं है, सिकों के लिए सब का देश है, यह बहुत बढ़िया एक टापिक है और देश बर इसके उपर ही चल्चा चल रहा है और मेरे क्याल में ये campaign अभी लेना और देश बर ये campaign चलाना और इतने सादाद में इतने कुप सुरत राली हाँर में इस करना बिल्कुल बहुत बड़ी बात है और लोकरा संघटन आपके साथ तो करी है यह जो आज चंडरा है इसके उपर डप्टर इलिया जे ने बहुत डीटेल बात किया और अन्याई वक्ता हों भी बात करेंगे तो इसलिए डीटेल में नहीं जाना चाहता हूँ लेकिन यह जो अन्याई चाहरा है अब आज और सब मांग रहे हैं कि अन्याई का कब कतम होगा न्याई दे दो न्याई के लिए मांग रहे हैं हम और गुनेगारों को सजाद दिलवाने के लिए हम मांग रहे हैं लेकिन एक सवाल मेरे मन में उड़ता है कि नियाए हम किसे मांगेंगे, किसके पास जाएंगे नियाए मांगने के लिए, इस सब जो चोर बैटे हैं और पुरे कम्प्रीट जो इंडियन स्टेट है, इसके एजेंसी का है, सब इसके साथ मिल जुल के एक काम करते हैं, लेकि मु करना, अन्याद दलितों के ऊपर सोशन करना, फुर जुन करना, महिलाओं के ऊपर रेप करना, इस सब मुटिबर के लोग करते हैं, और जब आगर स्टेट को चाहिए, तो इनको कभी एक दिन में एक रात में आंदर जाल सकते हैं, लेकिन सब गुनेगार अभी फ्री रोम हो इतने सारे डॉकमेंट लेकिया आएते हैं, और अर्टिमेटली क्या हुआ, यह सब जो गुनेगार है, वह सब अभी फ्री रोम हो रहे हैं, तो यह सोचना चाहिए कि नियाए जब मांग रहे हम, यह नियाए इतना आसान से नहीं मिलेगा, जब राली करते हैं दिली के शहर म हैं, उसका तोड़ा एफट होता है देश बर, और यह राली एक नहीं, दो नहीं करते रहाना चाहिए राली, और सड़क में उतरना है, सब को यह मांग करना है कि यह हमारा हक है, देश में हम दो यह देश्वासी, हमारा हक है कि हमारी रक्षा के लिए, हमारी सुरक्षा के ल और जिस राज ने एक काम नहीं करता है जो निकम्मी एक कवर्मेंट है उसको ख़टाने का पुरी पुरा हमारा राइट है हमारा अधिकार है यह करने के लिए जो किसी के लिए हम अभी काम कर रहे हैं और हम और भी आगे काम करेंगे और इसमें ए देखना चाहिए कि सब मिल जुल के काम करते हैं बीजेपी जो है गवर्मेंट में अभी सबसे उपर सबसे ज़्यादा पाशिस्ट तरीके से वो काम चल रहा है और सबके किलाफ एक सोशन हो रहा है जैसे इलिया जी ने पाइंट आउट किया कि अगर देखेंगे किसानों सरक में है महिलावाँ सरक में है और वर्कर मजदूर अपने मांगों के लिए सरक में उतर गई है और स्टूडेंस अपने मांगों के लिए काम कर रहे हैं, मुसलमानों सरक में हैं और अन्य जाते हों, अन्य दर्म के लोग सब उतरे हैं, क्योंकि हरे एक आप पर सोशन चलता है, हरे के आपर दमन चलता है, और अभी दिन बर दिन ये और भी जाधा होते रहता है, इसके लिए इसको कतम करना चाहिए और ये कतम करने वाले हम लोग है कोई और पार्टि नहीं है हम लोग, हमारे जैसे चोटे पार्टियाँ हमारे जैसे और्गेशन हमारे human rights organization हम सब मिलके इसको कतम करना चाहिए और ये जो बड़े corporate पार्टियाँ जो corporate businessmen के पातिया है इसको पुरा हम विरोग करना चाहिए और इसमें बरसा रखने का कोई एक बून का उमीद भी हमारे मन में नहीं होना चाहिए एक और बात रखना चाहता हूँ एक अतम करना चाहता हूँ इसके बाद कि यह जो अभी चल रहा है इसका कहां से क्या इसका मूल स्रोथ है यह आज नहीं चले वाले है या कल की बात नहीं है यह decade से 1947 से यह चल के आ रहा है अगर 1947 में अगर देखते हैं कि क्या हुआ उससे बड़े कतलयाम अभी तक नहीं हुआ उसमें एक करोड लोगों का कतलयाम हुआ हिंदूों, मुसल्मानों, सिकों का सब मिलके कतलयाम हुआ और काउन कतलयाम किया कतलयाम करने वाले लोग जो ब्रिटिश का जो चलाते थे कलोनियल अपना गवर्मेंट जब हिंदूस्तान से हटके वो बाहर गए, वो सोचा कि अगर ए देश, हिंदूस्तान, पाकिस्तान, बंगला देशे सब मिलके, सब यूनेटेड रहें तो फिर हमारा यहां दकल अंदाजी करने के लिए कोई फुटोल नहीं मिलेगा तो यह दकल अंदाजी करने के लिए, यहां इस एरिया में अपना वर्चस्व चलाने के लिए बाटा देश को हिंदूस्तान, पाकिस्तान और बंगला देश और अभी तक यह चल रहा है कि जब भी हिंदूस्तान में कुछ चलता है हिंदूस्तान में सोशन हो रहा है, वो पाकिस्तान के उपर ब्लेम कर रहे हैं और पाकिस्तान में जब सोशन चलता है हिंदुस्तान के उपर ब्लेम कर रहे हैं तो ये बांट के जो राज करना इनका एक स्टाटेजी है और सदियों से ये करते हैं जब कलोनियल रिजीम जहां शुरू हुआ कलोनियल अड्मिनिस्टेशन सबसे लोगों को जाति के आधर पर दर्म के आधर पर बांट के राज करना इनका एक तरीका है इनका एक प्रिफर्ड वेपन है और अभी तक करते रहते हैं और जो भी पाटिया, जो Carport गरानों के पाटिया है इमेडियेट्लि इसको इसको इस्तेमाल करते हैं वोट बैंक बनाते हैं और इधर याँ उदर वो कहते हैं कि यह आप हमारे साथ आजाओ और आपके ऊपर जो इसको हम कतम कर देगे लेकिन इनके ऊपर कभी भी हम बरुसा नहीं रखना चाहिए और हमारे जो स्ट्रेंग्स है हमारे जो लोगों का जो विज्डम है इसके ऊपर हम करा रहना चाहिए और हमारा जो empowerment of people जब लोगों के हाथ में power नहीं है तो फिर कुछ नहीं होने वाले हैं और लोगों को कैसे empower करना है लोगों को देश सलाने के लिए कैसे सिकाना है कैसे उनको mobilize करना चाहिए इस कार्य में इस कमानतोपूर्न के strategy में हम सब अभी उत्रे हैं और यह struggle को और भी जारी रखना चाहिए और बिलकुल आपका जो मुहीम है फिर से माइन काता हूं कि लोकरा संकटन की तरफ से आपको पूरी सहमत मिलेगा और हम सब आपके साथ है और यह देश हमारा देश है हम हम ही बचाएंगे एक बड़े-बड़े कि अपके साथ है कि अपके साथ है कि अपके साथ है